परम श्रद्धेय गुरुजनों, सम्माननीय साथियों, मेरे प्रिय छात्रों, मैं संचालक Mukesh Jat आप सभी को गुरु पूर्णिमा के पावन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं व्यक्त करता हूं। साथियों, गुरु शब्द का जो मीनिंग है वह है अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाने वाला। जिस प्रकार हमारे घर के किसी कमरे में हीरे जवाहरात से भरा हुआ खजाना भी क्यों ना रखा हो, लेकिन जब तक उस कमरे के अंदर अंधेरा है हम उस खजाने को देख नहीं पाएंगे। और हमारे घर में हीरे जवाहरात का खजाना होने के बावजूद भी हम अपना जीवन भिखारियों की तरह मांगते हुए बिता देंगे। तो गुरु उस शख्स का नाम है जो हमारे जीवन में आते हैं और हमारे शरीर रूपी इस कमरे के अंदर जो ज्ञान की अनमोल दौलत रखी हुई है उससे हमारा साक्षात्कार कराते हैं और हम जैसे भिखारियों को शहंशाह बना देते हैं। गुरु की महिमा का वर्णन करना इस संसार के किसी भी प्राणी के बस की बात नहीं। फिर भी मिसाल के तौर पे मैं आपको समझाऊं कि संपूर्ण धरा को मैं कागज बना लूं और समुद्र के पानी को स्याही बना के यदि गुरु महिमा का वर्णन करने की कोशिश करूं तो धरा रूपी कागज छोटा पड़ जाएगा और समुद्र रूपी स्याही खत्म हो जाएगी, लेकिन गुरु महिमा का वर्णन संभव नहीं। साथियों, गुरु दाता है, गुरु देने वाले का नाम है। गुरु का हाथ कभी ऐसा नहीं होता, गुरु का हाथ सदैव ऐसा होता है। गुरु के जीवन में देना ही देना है। यदि दो पंक्तियों में गुरु के पहचान के रूप में रखूं, गुरु ऐसा चाहिए जो शिष्य से कछु न ले और शिष्य ऐसा चाहिए जो गुरु को सब कुछ दे। गुरु देने वाले का नाम है। और हम शिक्षकों का जो रिश्ता हमारे विद्यार्थियों के साथ जुड़ता है वो तो रिश्ते की शुरुआत ही लेने से होती है। आप आकर हमारे माता-पिता की दिन और रात की कमाई को जब संस्थान में जमा करते हैं तब आप और हमारा रिश्ता जुड़ता है और उसके बाद हम आपको शिक्षा देना प्रारंभ करते हैं। तो इस लिहाज से हम शिक्षकों का आपके साथ जो रिश्ता जुड़ा है वो लेने से जुड़ा है। तो मैं तो अपने आप को कभी गुरु कहलाने के लायक नहीं समझता। मेरे जीवन का तो ये प्रयास है कि मैं शिक्षक दिवस की शुभकामनाएं ग्रहण करने के लायक भी बन गया तो भी मेरा जीवन सफल हो जाएगा, क्योंकि मैंने अपने जीवन में कईयों ऐसे शिक्षक देखे जो प्रेम और दया का पर्याय है, जिनके जीवन में ईर्ष्या, द्वेष, घमंड का तो कोई स्थान ही नहीं है।
साथियों, इन सब के बावजूद भी हम जैसे शिक्षक जो शिक्षक दिवस की शुभकामनाएं ग्रहण करने के लायक नहीं है, फिर भी आप गुरु पूर्णिमा के इस पावन पर्व पर हमको सम्मान प्रदान करते हैं। मैं इनके लिए आप सभी का कोटि-कोटि नमन करता हूं, वंदन करता हूं और आपके उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं। बहुत-बहुत धन्यवाद।